नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, थंबनेल में लिखा हुआ है शिक्षा विभाग का बहुत बड़ा निर्णय, डीएलएड इन राज्यों में हुआ बंद। जी हाँ दोस्तों, क्या कुछ न्यूज़ है, छोटा सा वीडियो है। मैं उम्मीद करता हूं कि यदि आप वीडियो पे आए हैं तो वीडियो पूरा देखेंगे। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, इस चैनल पे शिक्षक भर्ती का अपडेट जो है मिलता है, इसलिए आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्या है कुछ न्यूज़, चलिए देखते हैं। देखिए, कुछ दिन पहले जो है हरियाणा में बंद हुआ था डीएलएड, और नई शिक्षा नीति का ये सब निर्णय है, फैसला है। और ये जो न्यूज़ है निकल कर आया है आपका झारखंड से। यहाँ पर देखिए, एजुकेशन रिपोर्ट जो है रांची का ये रिपोर्ट है, यानी झारखंड में पूरी तरह से अब डीएलएड जो है बंद होने वाला है। और कुछ मामला भी है जो देखेंगे। राज्य में अब नहीं होगा डीएलएड, शिक्षा विभाग ने लगाई रोक। शिक्षा विभाग का कहना है कि शैक्षणिक सत्र 2023 से 25 में जो एडमिशन लिया गया है ना, उसे जो है रद्द करे संस्थान। जो भी संस्थान 2023 से 25 में आपका डीएलएड का जो एडमिशन हो चुका है उसे रद्द करने का जो है आदेश आ गया है शिक्षा विभाग से। क्या कुछ है, थोड़ा सा बने रहिए इस वीडियो में, हम देखते हैं। राज्य में 24 जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समेत 4 प्राथमिक शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान में प्राथमिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड की पढ़ाई नहीं होगी। साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा पत्र जारी कर संबंधित संस्थानों को आदेश दे दिया गया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय किरण कुमार पासी ने कहा है कि पिछले माह 13 फरवरी को क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान भुवनेश्वर के पुरातत्व में स्टेट कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हुई थी, जिसमें यह निर्णय लिया गया और कहा गया कि अगर किसी संस्थान द्वारा सेशन 2023 से 25 में एडमिशन लेने की प्रक्रिया शुरू हो गई है तो उसे तत्काल रद्द कर दें। साथ ही यह कहा गया है कि वैसे स्टूडेंट जो सेशन 2023 से 25 के पूर्व के सत्रों में नामांकित है तो शैक्षणिक सत्र की समाप्ति होने तक पढ़ाई जारी रहेगी। साफ साफ कहा गया है कि 2023 से पहले वाले अगर कोई एडमिशन लिए हुए हैं तो उनका जो है पढ़ाई जारी रहेगी और उनका मान्य होगा, और 2023 से 25 सेशन में यदि कोई एडमिशन लिया है तो उसका मान्य नहीं होगा, उसको रद्द किया जाए। यही बात जो है निकलकर इसमें सामने आया है। क्या कुछ है, आगे चलते हैं। बताते चले कि राज्य के 24 जिला एवं प्रशिक्षण संस्थानों में से 15 संस्थानों का मान्यता सक्षम प्राधिकार से प्राप्त है। वहीं 4 प्राथमिक शिक्षण प्रशिक्षण में से 3 का मान्यता प्राप्त है।
नई शिक्षा नीति 2020 के तहत यह निर्णय लिया गया है। तो पूरी तरह से जो है अब जो है डीएलएड झारखंड के अंदर नहीं होगा। इससे पहले जो है आपको हरियाणा में निकल करके आया था और हरियाणा में नई शिक्षा नीति के तहत जो है वह भी डीएलएड बंद करवा दिया गया है। यानी अब केवल नई शिक्षा नीति में बीएड वालों का ही जो है मान्यता दिया जा रहा है। अब आपके सवाल आते होंगे कि सर पहले से जो डीएलएड किए हैं उनका, तो उनका मान्यता रहेगा दोस्तों। अब जो है 2023 से 25 तक और 2023 से आने वाले दिनों में आप डीएलएड में एडमिशन नहीं हो पाएगा। कुल मिलाकर ये आया है। अब आप थंबनेल में देखेंगे कि बिहार में भी क्या बंद हो गया है, तो बिहार में अभी निर्णय नहीं लिया गया है, लेकिन जल्द ही निर्णय होने वाला है, क्योंकि आसपास राज्यों में जब ऐसा हो रहा है, नई शिक्षा नीति का गाइडलाइन है कि डीएलएड अब नहीं होगा, डीएलएड की मान्यता नहीं है, तो कहीं ना कहीं सभी राज्यों को अब डीएलएड बंद करना होगा। ये इस वीडियो में अपडेट था। शिक्षक भर्ती का अपडेट के लिए इस चैनल से बने रहिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।